हेलो एवरीवन, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं class-6 की साइंस की बुक से chapter number 1, food where does it come from. तो सबसे पहले जानते हैं कि फूड क्या होता है। फूड वो कंपोनेंट्स हैं जो हमारी बॉडी को एनर्जी प्रोवाइड करता है, नरिशमेंट प्रोवाइड करता है, राइट। अब जो कुछ भी हम लोग फूड खाते हैं, कुछ भी हम लोग फूड खाते हैं तो आखिर वो आता कहाँ से है, तो इस चैप्टर में हम लोग इसी के बारे में पढ़ेंगे। यहाँ लिखा है कि आज आपने घर में क्या खाना खाया था और आपके दोस्त ने आज क्या खाना खाया है, ये भी पता कीजिए। क्या आपने पिछले दिन जो भी खाना खाया था, क्या आज भी वही खाना आपने खाया है? नहीं, हम लोगों ने पिछले दिन जो भी खाना खाया था आज हम लोगों ने वही खाना नहीं खाया, बल्कि हम लोगों ने कुछ डिफरेंट वैरायटी के फूड को खाया था। हम लोग अलग-अलग समय में डिफरेंट काइंड्स ऑफ फूड को खाते हैं, है ना। तो चलिए 1.1 में हम लोग पढ़ेंगे फूड वैरायटी के बारे में। इससे पहले हम लोग एक एक्टिविटी कर लेते हैं। इस एक्टिविटी में लिखा है कि आप अपने फ्रेंड से पूछिए स्कूल में कि उन्होंने दिन भर में क्या खाया था, और अगर आपके इंडिया के दूसरे स्टेट से फ्रेंड बिलोंग करते हैं तो आप उनसे भी पूछिए कि उन्होंने दिन में क्या खाया था, और जो भी वो कहेंगे उन सभी आइटम्स की लिस्ट आपको बनानी है जिस तरह से टेबल 1.1 में दी गई है, ठीक है। और अगर आप चाहें तो कई सारे फ्रेंड से आप ये पूछ सकते हैं अगर पॉसिबल है कि आपने आज दिन में क्या खाया था, आपके फ्रेंड्स ने दिन भर में क्या-क्या खाया था। तो टेबल 1.1 में यहाँ क्या लिखा है, व्हाट डू वी ईट, और आपको इसी तरह से फॉर्मेट तैयार करनी है। एक तरफ अपने दोस्तों के नाम लिखने हैं और दूसरी तरफ आपके दोस्तों ने एक दिन में कौन-कौन से फूड आइटम्स खाए थे उनकी लिस्ट बनानी है। चलिए, तब आप क्या पाएंगे, आप ये पाएंगे कि जो कुछ भी हम खाते हैं हम लोग बहुत सारे वैरायटी के फूड को खाते हैं, है ना। सिर्फ एक तरह के फूड को तो नहीं खाते, तरह-तरह के फूड को खाते हैं। What are this food items made of? अब ये फूड आइटम्स हैं तो किससे बने होते हैं, तो चलिए देखते हैं। Think about rice cooked at home. अब घर में चावल तो बनते ही हैं, आप उनके बारे में सोचिए। We take raw rice and boil it in water. तो हम लोग कच्चा चावल लेते हैं और उसे पानी में उबालते हैं। जस्ट टू मटेरियल्स और ingredients are needed to prepare a dish of boiled rice. अब बॉइल्ड राइस बनाने के लिए दो मटेरियल्स की ज़रूरत पड़ती है, एक रॉ राइस यानी कच्चा चावल और दूसरा वाटर, और इसे ही कहा जाता है इंग्रेडिएंट्स। कितने भी तरह के रेसिपी आपने देखे होंगे उसमें सबसे पहले बताया जाता है कि इस रेसिपी को बनाने के लिए कौन-कौन से इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत होगी, राइट। तो यहाँ पर बॉइल्ड राइस बनाने के लिए कितने इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत पड़ी, दो इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत हुई। पहला है रॉ राइस और दूसरा है वाटर।
दूसरी तरफ कुछ ऐसे फूड आइटम्स होते हैं जो कि सिर्फ दो नहीं बल्कि कई इंग्रेडिएंट से मिलकर बने होते हैं। मान लीजिए कि अगर वेजिटेबल करी बनानी हो तो हमें अलग तरह तरह की वेजिटेबल्स की ज़रूरत होती है, सॉल्ट की ज़रूरत होती है, मसालों की ज़रूरत होती है, ऑयल की ज़रूरत होती है और इस तरह से और भी कई इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत होती है। अब चलिए एक्टिविटी टू को पढ़ लेते हैं। अब टेबल 1.1 में आपने जो भी फूड आइटम्स के बारे में लिखा है तो आप ये कोशिश कीजिए कि जो भी फूड आइटम्स आपने लिखा है तो वो किस किन इंग्रेडिएंट से बनकर तैयार होते हैं उनके उनको लिखिए। By discussing with your friends, अपने दोस्तों से डिस्कस कर सकते हैं या फिर घर में किसी बड़ों से डिस्कस कर सकते हैं कि जो आपने टेबल 1.1 में जो फूड आइटम्स लिखे हैं आखिर उनमें कौन-कौन से इंग्रेडिएंट्स होते हैं। List them in table 1.2। अब जब आपको इंग्रेडिएंट्स पता हो तब आप टेबल 1.2 में लिखिए। कुछ एग्जाम्पल्स नीचे दिए गए हैं। Add some more items to this list, और आप कुछ और लिस्ट, इस लिस्ट में कुछ और आइटम्स को जोड़िए। तो टेबल 1.2 में लिखा है food items and their ingredients. एक तरफ फूड आइटम्स लिखे गए हैं जैसे कि रोटी यानी चपाती और दाल। अब रोटी और चपाती बनाने के लिए आटा की ज़रूरत होती है, वाटर की ज़रूरत होती है और दाल बनाने के लिए पल्सेस यानी कि दाल, मूंग दाल, मसूर दाल, इस तरह की दालों की ज़रूरत होती है, वाटर की ज़रूरत होती है, सॉल्ट की ज़रूरत होती है, ऑयल या घी की ज़रूरत होती है और मसालों की ज़रूरत होती है। तो इस तरह से आपको बनाना है 1.2, टेबल 1.2 की फॉर्मेट, और एक तरफ आपको लिखनी है फूड आइटम्स और दूसरी तरफ लिखनी है उस फूड आइटम्स में यूज़ होने वाले इंग्रेडिएंट्स को। ओके, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो जब आप टेबल 1.2 तैयार कर लीजिएगा तो आप ये पाएंगे कि अलग-अलग तरह के फूड आइटम्स में कुछ ऐसे इंग्रेडिएंट्स हैं जो कि सेम है, यानी एक फूड आइटम में जो इंग्रेडिएंट्स यूज़ की गई है वो दूसरे फूड आइटम्स में भी वो इंग्रेडिएंट्स यूज़ की गई है, राइट। तो ये इंग्रेडिएंट्स आखिर आते कहाँ से हैं? तो चलिए पढ़ते हैं 1.2 food materials and sources, यानी कि जो भी इंग्रेडिएंट्स है आखिर उनका सोर्स क्या है, वो आते कहाँ से हैं। ये हमारे लिए आसान हो सकता है गेस करना कि जो भी सोर्स है इंग्रेडिएंट्स के, जो कि हमने टेबल 1.2 में लिस्ट किया था, जैसे कि फ्रूट्स है, वेजिटेबल्स है, राइट, आखिर वो आते कहाँ से हैं? तो वो सब हमें कहाँ से मिलते हैं? प्लांट से मिलते हैं। What are the sources of rice और वीट? अब जो राइस है, और जो वीट है उनके सोर्स क्या होंगे? You may have seen paddy or wheat fields with rows and rows of plants. तो आपने धान के, गेहूँ के खेत देखे होंगे, राइट, जहाँ पर एक कतार में पौधे लगे हुए होते हैं। Which give us these grains, और इसी पौधे से हमें ग्रेन्स मिलते हैं यानी अनाज मिलते हैं, राइट। और दूसरे फूड आइटम्स जैसे कि मिल्क है, एग है, मीट है, जो कि हमें जानवरों से मिलते हैं। ओके, अब चलिए एक्टिविटी थ्री देखते हैं। एक्टिविटी थ्री में लिखा है कि कुछ फूड आइटम्स जिसका लिस्ट आपने पहले बना लिया था उसे लीजिए और ये पता करने की कोशिश कीजिए कि आखिर वो आते कहाँ से हैं। जैसे इंग्रेडिएंट्स और वो उनके सोर्सेज कैसे होंगे, यानी उनके इंग्रेडिएंट्स क्या हैं और वो कहाँ से आते हैं, उनके सोर्स क्या है, ये पता करने की कोशिश कीजिए। Some examples are shown in table 1.3। कुछ एग्जाम्पल्स टेबल 1.3 में दिए गए हैं। Fill in the blanks in table 1.3 and add more examples to this list. अब इस टेबल 1.3 को आपको भरना है और इसमें कुछ और ज़्यादा एग्जाम्पल्स को आपको ऐड करना है। अब यहाँ टेबल 1.3 में लिखा है ingredients used to prepare food items and their sources. Ingredients जो कि फूड आइटम्स को तैयार करने के लिए यूज़ किया जाता है और वो कहाँ से मिलते हैं हमें, उनके सोर्सेज भी दिए गए हैं। एक तरफ लिखा है फूड आइटम, दूसरे कॉलम में इंग्रेडिएंट्स और तीसरे कॉलम में है सोर्सेज। तो इडली अगर फूड आइटम है, इडली की बात करें तो उसमें राइस यूज़ होती है, उड़द दाल, सॉल्ट और वाटर यूज़ होती है। राइस भी प्लांट से मिलते हैं, उड़द दाल भी हमें प्लांट से मिलते हैं। सॉल्ट कहाँ से मिलती है? सॉल्ट हमें समुद्र से मिलते हैं ना। सॉल्ट किस तरह से बनाई जाती है आप पहले भी अगर जानते हैं, अगर नहीं जानते तो जान लीजिए कि जो समुद्र है, समुद्र का पानी खारा होता है और वहाँ से हमें नमक मिलता है, ठीक है। वाटर, वाटर हमें कहाँ से मिलती है, इसकी सोर्स क्या है? नदी, तालाब, राइट, झील, ओके। और साथ ही साथ जो नलकूप होते हैं वहाँ से हमें मिलते हैं, ओके। अब चिकन करी फूड आइटम्स बनाने के लिए चिकन जो कि एनिमल से मिलता है, स्पाइसेस जो कि प्लांट से मिलती है, ऑयल घी प्लांट से भी मिलती है और एनिमल से भी मिलती है। वाटर के सोर्स क्या है? नदी हो गए और झील हो गए, ठीक है, नलकूप हो गए, कुआँ हो गया। अब खीर बनाने के लिए हमें मिल्क की ज़रूरत होती है जो कि एनिमल से मिलती है। राइस बनाने के लिए प्लांट की ज़रूरत, राइस राइस हमें कहाँ से मिलती है? प्लांट से मिलती है। शुगर हमें कहाँ से मिलती है? वो भी प्लांट से मिलती है। शुगर शुगर केन से बनाई जाती है। ओके, तो जो भी हमने एक्टिविटी थ्री किया है, इससे हमें क्या समझ में आता है कि प्लांट्स फूड के सोर्स होते हैं, सोर्सेज होते हैं, है ना, इंग्रेडिएंट्स के सोर्सेज होते हैं, फूड इंग्रेडिएंट्स के, जैसे कि इससे हमें ग्रेन मिलते हैं, सीरियल्स मिलते हैं यानी अनाज मिलते हैं, वेजिटेबल्स मिलते हैं, फ्रूट्स मिलते हैं, राइट। एनिमल्स हमें मिल्क, मीट, प्रोडक्ट, एग्स वो प्रोवाइड करते हैं। काउ, गोट एंड बफेलो हमें ऐसे कॉमन एनिमल्स होते हैं कुछ जो कि हमें मिल्क, मिल्क और मिल्क से बने प्रोडक्ट्स ही प्रोवाइड करते हैं, जैसे कि बटर हो गए, क्रीम चीज़ और कर्ड। ये सारे हम हमें कहाँ से मिलते हैं? ये सारे हम ये सारे एनिमल प्रोडक्ट होते हैं। हमें एनिमल से जो मिल्क मिलता है उससे ये सारे प्रोडक्ट बनाए जाते हैं। Okay, can you name some other animals which give us milk? क्या आप कुछ ऐसे अलग एनिमल्स का नाम बता सकते हैं जिससे कि हमें दूध मिलता हो? तो ऊँटनी, बकरी, ठीक है, goat. Okay, plant parts and animal products as food. अब प्लांट्स के बहुत सारे ऐसे पार्ट्स होते हैं जिन्हें हम लोग खाते हैं, जैसे कि जड़ हो गए, जैसे कि पत्ते हो गए, जैसे कि तना है, राइट। इन सभी को हम लोग खाते हैं, फ्लावर को भी खाते हैं, फ्रूट को भी खाते हैं। ओके, और एनिमल्स जो प्रोडक्ट्स हैं वो भी हम फूड के रूप में कंज्यूम करते हैं। Plants are one source of our food. जो प्लांट्स हैं हमारे फूड का एक सोर्स होता है। Which parts of a plant, तो आखिर प्लांट का वो कौन सा पार्ट है जो कि हमारे फूड के रूप में हम उसे कंज्यूम करते हैं। We eat many leafy vegetables, हम लोग बहुत तरह बहुत सारे लीफी वेजिटेबल्स खाते हैं, पत्ते वाली सब्जियां खाते हैं। We eat fruits of some plants, हम लोग कुछ कुछ प्लांट्स ऐसे होते हैं जिनके फ्रूट्स खाते हैं। समटाइम्स रूट्स, और कभी-कभी हम लोग जड़ भी खाते हैं। समटाइम्स स्टेम्स, कभी-कभी हम लोग स्टेम्स भी खाते हैं यानी तना भी खाते हैं। स्टेम्स एंड इवन फ्लावर्स, और हम लोग फ्लावर्स भी खाते हैं। Have you ever eaten pumpkin flowers dipped in rice paste and fried it? तो क्या आपने कभी पंपिन पंपकिन के जो फूल होते हैं इन्हें राइस पेस्ट में डिप करके क्या कभी आपने इसे फ्राई किया है और इसे खाया है? क्या कभी आपने इसे ट्राई किया है? खाइएगा ज़रूर, बहुत टेस्टी होता है। Some plants have two or more edible eatable parts. कुछ ऐसे प्लांट्स होते हैं जिनके एक से ज़्यादा पार्ट्स ऐसे होते हैं जो कि एडिबल होते हैं यानी कि खाने लायक होते हैं। Seeds of mustard plants give us oil and the leaves are used as a vegetable.
अब मस्टर्ड सीड की बात करें, जो मस्टर्ड प्लांट्स है उसकी सीड अगर हम लें तो उससे हम ऑयल यूज़ बना सकते हैं, ठीक है। और उसके पत्ते जो होते हैं उसे हम लोग वेजिटेबल के रूप में खाते हैं। Can you think of the different parts of a banana plant that are used as food? क्या आप ये सोच सकते हैं कि जो बनाना प्लांट है उसके कुछ ऐसे अलग-अलग डिफरेंट पार्ट्स होते हैं जिन्हें हम लोग खाने के रूप में इस्तेमाल करते हैं? यस, एक तो उसके फूड को ख-, एक तो उसके फ्रूट को खाते हैं और साथ ही साथ जो बनाना की जो फ्लावर होते हैं उन्हें भी हम लोग फूड के रूप में कंज्यूम करते हैं। Think of more examples where two or more parts of a single plant are used as food. अब ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स के बारे में सोचिए जिनके दो या दो से ज़्यादा पार्ट्स को हम लोग सिर्फ एक सिंगल प्लांट्स में दो या दो से ज़्यादा पार्ट्स को हम लोग फूड के रूप में कंज्यूम करते हैं। ओके, अब टेबल 1.4 में लिखा है part plant parts as food. तो यहाँ पर ब्रिंजल करी है, यानी ब्रिंजल की जो सब्ज़ी बनाई जाती है उसमें ब्रिंजल की ज़रूरत पड़ती है। चिली एज ए स्पाइस यानी मसाले के रूप में चिली की इस्तेमाल की जाती है। Oil from, from groundnut, mustard, soybean, any other plant. और जो तेल है वो ग्राउंड नट के भी तेल इस्तेमाल किए जाते हैं, मस्टर्ड के भी तेल इस्तेमाल किए जाते हैं, सोयाबीन के भी तेल इस्तेमाल किए जाते हैं। और दूसरे ऐसे प्लांट हैं जिनके सीड का इस्तेमाल ऑयल के रूप में किया जाता है और उन्हें सब्ज़ी में इस्तेमाल किया जाता है। Plant part which gives us the ingredients. अब यहाँ पर क्या लिखा है कि जो ब्रिंजल करी बनाई जाती है तो ब्रिंजल क्या है, एक तरह की फ्रूट है, ठीक है। अब चिली एज ए स्पाइस, अब मसाले के रूप में जो मिर्च खाई जाती है वो कहाँ से मिलती है, तो वो प्लांट की फ्रूट है, ठीक है। अब जो ऑयल हम लोग यूज़ करते हैं वो प्लांट के किस पार्ट से हमें मिलता है, तो सीड से मिलता है। इसी तरह से आपको यहाँ पर लिखना है कुछ ऐसे फूड आइटम्स के बारे में और उनमें कौन-कौन से इंग्रेडिएंट्स यूज़ होते हैं यहाँ पर लिखना है। अब वो इंग्रेडिएंट्स प्लांट के किस पार्ट से हमें मिलता है यहाँ पर आपको लिखना है। ओके, ओके एक्टिविटी 4 में लिखा है from all the food items you have listed in table 1.3। तो आपने टेबल 1.3 में जितने भी सारे फूड आइटम्स को लिस्ट किया है तो उन आइटम्स के इंग्रेडिएंट्स को चूज़ कीजिए जो कि प्लांट से पाए जाते हैं। Which part of a plant, plant के किस पार्ट से पाए जाते हैं। Identify this and list the food items and plant parts as shown in table 1.4। अब प्लांट से जो भी इंग्रेडिएंट्स यूज़ किए जाते हैं उनको पहचानना है और उनके उस फूड आइटम्स के लिस्ट को बनानी है। And plant parts as shown in table 1.4। और प्लांट पार्ट्स जो भी हैं जिन्हें हम, अ, फूड के रूप में कंज्यूम करते हैं, इंग्रेडिएंट्स के रूप में कंज्यूम करते हैं, उन्हें भी टेबल 1.4 में आपको लिखना है।
एक्टिविटी 5 लिखा है take some dry seeds of moong और चना। कुछ ड्राई सीड्स लीजिए मूंग और चना की। Put a small quantity of seeds in a container. अब कुछ स्मॉल क्वांटिटी सीड की आपको एक कंटेनर में रखना है, filled with water and leave this aside for a day. अब उसे पानी से भरना है और उसे एक दिन के लिए छोड़ देना है। Next day drain the water completely and leave the seeds in the vessel. अब पानी जो भी आपने भरा था उसे ड्रेन कर दीजिए, उसे हटा दीजिए अच्छी तरह से, और जो सीड्स है उसे किसी बर्तन पर आपको इसी तरह से छोड़ देना है। Wrap them with a piece of wet cloth and set aside. अब उन सारे बीजों को किसी भीगे हुए कपड़े में आपको रैप करके रख देना है। The following day do you observe any changes in the seed. तो नेक्स्ट डे क्या आपने सीड में कोई चेंजेस, बदलाव देखा है? तो आप पाएंगे कि उनमें अंकुरन आ जाता है, राइट, एक वाइट वाइट सा अंकुरन निकल आता है जिसे हम कहते हैं अंकुरित चना। तो a small white structure may have grown out of the seed. तो एक वाइट कलर का जो स्ट्रक्चर है वो सीड के बाहर ग्रो होता है। If so the seeds have sprouted. तो हम कह सकते हैं क्या कि सीड क्या है, स्प्राउटेड है, है ना, यानी कि उसमें वो अंकुरित है। If not wash the seeds in water, drain the water and leave them aside for another day. अगर उनमें अंकुरन नहीं निकला है, अगर वो स्प्राउटेड नहीं है, तो फिर से सीड को वाटर से साफ़ कीजिए और वाटर को हटा दीजिए और उस बीज को फिर से भीगे हुए कपड़े में लपेट कर आप रैप करके आप रख दीजिए। Okay, okay, covered with the wet cloth. The next day see if the seeds have sprouted. अब नेक्स्ट डे देखिए कि क्या उस सीड में से अंकुरन निकला है, यानी क्या वो सीड स्प्राउटेड हुआ है। After washing these sprouted seeds you can eat them. अब वो जो स्प्राउटेड सीड है आप उसे वॉश करके खा सकते हैं। They can also be boiled, उन्हें बॉयल भी किया जा सकता है। ऐड सम स्पाइसेस, अब उसमें कुछ मसाले ऐड कर दीजिए और आप खाने के लिए आपको एक टेस्टी स्नैक्स मिल सकता है। Do you know where honey comes from? क्या आप जानते हैं कि हनी कहाँ से मिलती है और ये बनता कैसे है? क्या आपने कभी मधुमक्खी के छत्ते को देखा है? और इतनी सारी जो मधुमक्खियाँ हैं कैसे वो आती हैं, किस तरह से वो मधुमक-, मधु को इकट्ठा करती हैं, हनी को इकट्ठा, इकट्ठा करती हैं। तो क्या करती है, जो मधुमक्खियाँ होती हैं वो नेक्टर यानी कि फूलों से जो स्वीट जूस होती है उसे कलेक्ट करती हैं और इस जूस को वो हनी के रूप में कन्वर्ट करती है और इसे अपने छत्ते पर स्टोर कर लेती है। Flowers and their nectar may be available only for a part of the year. जो फ्लावर्स हैं और उनके जो नेक्टर हैं यानी कि जो स्वीट जूस है वो साल के किसी पार्ट में ही वो अवेलेबल हो सकते हैं। So bees store this nectar for their use all through the year. इसलिए मधुमक्खियाँ क्या करती हैं कि वो जो स्वीट जूस है जिस नेक्टर कहा जाता है उसे साल भर के लिए वो इस्तेमाल करती हैं। When we find such a beehive, जब भी हम लोगों को इस तरह के जो छत्ते मिलते हैं मधुमक्खियों के छत्ते, we collect the food stored by the bees as honey. तो हम लोग फूड को कलेक्ट कर लेते हैं हनी के रूप में जो भी मधुमक्खियों ने उसे स्टोर किया हुआ होता है। 1.5 What do animals eat? अब एनिमल्स खाते क्या हैं? Do you have cattle or a pet that you take care of? क्या आपके पास कोई मवेशी है, कोई पालतू जानवर है जिसकी आप देखभाल करते हैं? कोई डॉग, कोई कैट यानी बिल्ली, कोई बफेलो यानी भैंस, कोई गोट यानी बकरी। You will then surely be aware of the food. तो जब भी आप किसी पालतू जानवर को पालते हैं तो आप उनके खाने के बारे में भी श्योर होंगे। द एनिमल्स ईट, जो भी वो एनिमल्स खाते हैं। What about other animals? दूसरे एनिमल्स के बारे में आप क्या सोचते हैं? Have you ever observed what a squirrel, pigeon, lizard or a small insect may be eating as their food? क्या आपने कभी ऑब्जर्व किया है जो गिलहरी होती है, जो कबूतर होते हैं, छिपकली होती है या दूसरे स्मॉल इंसेक्ट्स होते हैं, वो अपना खाना कैसे खाते हैं? कई एनिमल्स टेबल 1.5 में लिखे गए हैं। For some of them the type of food they eat is also given, और ऐसे खाने भी जो वो खाते हैं उनके भी बारे में लिखा गया है। आप देख सकते हैं टेबल 1.5 में यहाँ पर लिखा है नेम ऑफ द एनिमल और यहाँ लिखा है फूड द एनिमल्स ईट, यानी एक तरफ जानवरों के नाम लिखे गए हैं और दूसरी तरफ वो क्या खाते हैं इसके बारे में लिखा गया है। अब रैट क्या खाते हैं, लॉयन क्या खाते हैं, आपको यहाँ पर लिखना है। Okay okay have a look again at table 1.5 and group the animals entered here as follows. तो आपको टेबल 1.5 को दोबारा से देखना है और जितने भी सारे एनिमल्स हैं उनको एक ग्रुप में लिखना है, ठीक है। Place animals which eat only plants और plant products in group 1। अब आपको ग्रुप 1 में ऐसे प्लांट, ऐसे एनिमल्स के बारे में लिखना है जो कि सिर्फ प्लांट या प्लांट प्रोडक्ट को खाते हैं। These are called herbivorous. तो ऐसे जानवर जो सिर्फ प्लांट खाते हैं या प्लांट प्रोडक्ट खाते हैं उन्हें हर्बीवोरस कहा जाता है। There are some animals which eat other animals. ऐसे कुछ जानवर होते हैं जो कि दूसरे जानवरों को खाते हैं, उन्हें ग्रुप 2 में लिखिए। These animals are called carnivorous. तो ऐसे जानवर जो कि दूसरे एनिमल्स को खाते हैं उसे कार्निवोरस कहा जाता है। Do you find some animals which eat both plants animals? क्या आप ऐसे कुछ जानवरों को फाइंड करते हैं जो कि प्लांट्स और एनिमल्स दोनों खाते हैं? प्लेस इन ग्रुप 3, आप इन्हें ग्रुप 3 में लिखिए। These are called omnivorous, और इसे ऑमनीवोरस कहा जाता है, यानी ऐसे जानवर जो प्लांट और एनिमल्स दोनों को खाते हैं, उन्हें ओमनीवोरस कहा जाता है। Prepare a table as in table 1.6। आप आपको टेबल 1.6 में टेबल प्रिपेयर करनी है एंड इंटर दिस सेपरेटली, और इन्हें अलग-अलग कॉलम्स में आपको लिखना है जैसे कि दिखाया गया है। तो यहाँ पर आपको हर्बीवोरस यानी ऐसे जानवरों को लिखना है जो कि हर्बीवोरस है, यानी जो प्लांट्स खाते हैं या प्लांट प्रोडक्ट्स खाते हैं। और दूसरे कॉलम में कार्निवोरस एनिमल्स को लिखना है, यानी ऐसे जानवर जो कि दूसरे एनिमल्स को खाते हैं। और तीसरे कॉलम में आपको ऐसे एनिमल्स को लिखना है जो कि प्लांट और एनिमल्स दोनों को खाते हैं। Right, okay. We know that there are many amongst us. तो हम लोग जानते हैं कि हमारे बीच ऐसे बहुत सारे हैं who do not get sufficient food, जिन्हें पर्याप्त खाना नहीं मिलता। We need to find ways by which more food can be produced in the country. तो हम लोगों को ऐसे कई तरीके की ज़रूरत है जिससे कि ज़्यादा खाना प्रोड्यूस किया जा सके कंट्री में। That will not be enough, ये काफ़ी नहीं होगा। We will need to find ways to ensure that this food is made easily available to each one of us. तो ये सिर्फ काफ़ी नहीं होगा, हमें ये भी तरीका इंश्योर करना है कि ये जो फूड है वो इजीली हम सभी को अवेलेबल हो सके। राइट, ओके। आई होप आपको ये चैप्टर पसंद आई है। चैप्टर पसंद आई है तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नए चैप्टर के साथ। Thank you.